गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग साथियों, ज्ञान घर यूट्यूब चैनल मैं लेकर के आया हूं बिहार SSC का साइंस सेट के रूप में 30 प्रश्न आपके पास लगातार साढ़े ग्यारह में जा रहा है। कंटिन्यूसली में आज हम लोग 2024 का सेकेंड डेज मतलब 2 जनवरी आज हमें हम सबको हो गया है और आज हम जो है 2 जनवरी में प्रवेश कर गए हैं। ठीक है, अब हम लोग यानी 2024 के जो है 2024 की आगाज़ स्टार्टिंग शुरुआत एकदम धमाकेदार से करें, कहीं से कोई चूक न रह जाए जो हमारे हमें सफल होने में बाधक बने और हमें सफलता यानी सफलता की ओर न लेकर के जाए, हमारा वो बैरियर बाधा की कगार पे हो, मतलब हम उस चीज़ से बचने के प्रयास करें जो हमारे लिए डिस्ट्रैक्टिव है, मतलब डिस्टेंस को बढ़ाता है। मिशन हमारा कुछ और है और हम कहीं और जा रहे हैं। ठीक है, तो हम लोग यानी किताब, किताब कह रही है आपसे, क्या कह रही है किताब हमसे और आपसे कह रही है, आप तैयारी कर रहे हैं, बि-, बिहार SSC का प्रश्न बना रहे हैं तो किताब आपसे कह रही है दिखावे के लिए हमसे वफादारी ना की जाए, दिखावे के लिए हमसे वफादारी ना की जाए, मोहब्बत है तो है वरना अदाकारी न की जाए। दिखावे के लिए हमसे जो है वफादारी न की जाए, मोहब्बत है तो है वरना अदाकारी न की जाए। दर्द जुदाई दर्द मोहब्बत दोनों को एक साथ मिला, दर्द जुदाई दर्द मोहब्बत दोनों को एक साथ मिला, तू भी तन्हा मैं भी तन्हा, आ इस बात पे हाथ मिला। किताब आपसे ये पैगाम दे रही है और ये कह रही है, इस गज़ल इस शेर का मतलब आप उधर नहीं समझ जाइएगा जिधर लोग मैक्सिमम लोग समझ जाते हैं। मतलब एक प्रेम सिर्फ प्रेमी और प्रेमिका के ही प्रेम को समझते हैं, नहीं, किताब से भी मोहब्बत, सबसे वफादारी मोहब्बत, आप किताबों से कितनी मोहब्बत रखते हैं ये आप जानते होंगे, आपसे बेहतर कोई नहीं जानेगा। इसलिए किताब आपसे कह रही है क्या करिए, मुझसे दिखावे के लिए वफादारी न की जाए, मोहब्बत है तो है वरना अदाकारी न की जाए। दर्द जुदाई दर्द मोहब्बत दोनों को एक साथ मिला, तू भी तन्हा मैं भी तन्हा, आ इस बात पे हाथ मिला। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं हम लोग। बिहार SSC का सेट नौवां है, हम लोग सेट 8 तक आपके पास पहुंच चुका है और लगातार साढ़े आ-, ग्यारह में यानी ग्यारह बज के तीस मिनट में आपके पास बिहार SSC का सेट पहुंच जा रहा है। आप द-, बिल्कुल सीरियसली और ईमानदारी से उसे बनाने का प्रयास करिएगा, आपका लेवल बहुत अच्छा होगा, नो डाउट। आइए अगला प्रश्न क्या है, प्रश्न है आपके पास, पालक में कौन सी, यानी पालक की पत्तियों में कौन सा विटामिन पाया जाता है? तो पालक की पत्तियों में विटामिन ए पाया जाता है। कौन सा विटामिन? विटामिन ए पाया जाता है प्रचुर मात्रा में। और बात किया जाए, अगर हमारा more of the, more the above होता, मोर देन वन होता, तो आंसर हमारा क्या क्या हो सकता था? पालक में विटामिन जो है, विटामिन ए भी पाया जाता है, विटामिन सी भी पाया जाता है, विटामिन बी थ्री भी पाया जाता है, राइबोफ्लेविन, विटामिन बी सिक्स भी पाया जाता है, और विटामिन जो है, और विटामिन ई भी पाया जाता है, ये याद रखिएगा। सबसे ज्यादा मात्रा में अगर पूछा जाए तो विटामिन ए पाया जाता है, और विटामिन ए का अनदर नेम होता है रेटिनॉल, ठीक है, रेटिनॉल ये अनदर नेम होता है। आपसे अगर पूछा जाए कि पालक में, पालक में कोई और खनिज भी पाया जाता है, पालक में खनिज भी पाया जाता है, कौन कौन खनिज पाया जाता है? तो खनिज पाया जाता है पोटेशियम, खनिज पाया जाता है आयरन, खनिज पाया जाता है मैग्नीशियम। इसमें पूछेगा कि सबसे ज्यादा खनिज कौन सा पाया जाता है, तो सबसे ज्यादा खनिज पाया जाता है आयरन का, ठीक है। पालक के बारे में और मुख्य बातें याद रखिएगा। क्या अगर आपसे प्रश्न पूछे कि पालक में पानी कितना होता है, पानी, पालक में पानी जो होता है नब्बे प्रतिशत के करीब होता है। इस अगर आपसे पूछ दिया जाए कि पालक में प्रोटीन कितना होता है, तो प्रोटीन जो होता है, प्रोटीन तीन प्रतिशत होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि कार्बोहाइड्रेट कितना होता है पालक में, तो कार्बोहाइड्रेट चार प्रतिशत होता है, ये याद रखिएगा। अगर वसा की बात किया जाए तो वसा नग्न है, अल्प मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। एक प्रश्न और, एक प्रश्न कौन सा प्रश्न अगर आपसे पूछा जाए कि पालक में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो ये पालक जो है एसिड भी रखता है, इसमें एसिड भी पाया जाता है, और उस एसिड का नाम है ऑक्जेलिक अम्ल। क्या नाम है? ऑक्जेलिक अम्ल नाम है, ऑक्जेलिक अम्ल, ये याद रखिएगा, ऑक्जेलिक अम्ल, ठीक है, नो डाउट। यहां तक समझ गए आप? चलिए, ऑक्जेलिक अम्ल पाया जाता है, ठीक है। अगर आपसे प्रश्न ये पूछ दे कि शुद्ध रूप से, मतलब शुद्ध रूप से वो विटामिन का जो है सिंथेसिस बनता है हमारे शरीर के अंदर, वो कौन सा विटामिन है जो शुद्ध रूप से हमारे शरीर के अंदर बनता है, हमारा शरीर बनाता है उसको, यानी लीवर बनाता है उसको, खासकर याद रखिएगा। शुद्ध रूप से जो हमारे शरीर में विटामिन बनने वाला है वो विटामिन के है। बनता तो हमारा के और डी दोनों है, के और डी दोनों है, लेकिन शुद्ध रूप से जो बनने वाला है वो हमारा विटामिन के है, ओनली विटामिन के शुद्ध रूप से। ये हमारा सन से भी मिल जाता है, सूर्य के प्रकाश से भी विटामिन डी मिल जाता है, लेकिन शुद्ध रूप से हमारा विटामिन बनने वाला कौन है? विटामिन के है, ये याद रखिएगा। आइए, तो आई होप कि यहाँ तक क्लियर हो गया। पालक से संबंधित जो भी प्रश्न पूछने वाला था, बनने वाला था, मैंने सारे चीज को बताने का प्रयास कर दिया, ठीक है। आइए अगला प्रश्न हम आते हैं। अगला प्रश्न क्या है? रक्त का कौन सा घटक रक्त में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है? ये आरबीसी पाया जाता है, लाल जो होता है, लाल रक्त कोशिका आरबीसी। आरबीसी के बारे में याद रखिए, सबसे पहला बात कि इसमें केंद्रक नहीं होता है, केंद्रक नहीं होता है। दूसरी बात याद रखिएगा कि इसका लाइफ स्पेन जो होता है 120 दिन होता है मैक्सिमम, 120। तीसरी बात याद रखिएगा कि इसमें जो प्रोटीन पाया जाता है उसका नाम है हीमोग्लोबिन। क्या नाम है? हीमोग्लोबिन नाम है। प्रोटीन का क्या नाम है? होम्योग्लोबिन। ठीक है, चौथी बात याद रखिए कि इसमें कौन सा खनिज धातु पाया जाता है, तो इसमें आयरन धातु पाया जाता है, एफी पाया जाता है। ठीक है, अगला जो है इंपॉर्टेंट ये याद रखिएगा कि बनता कहाँ है? बनता हमारा मेरुरज्जु में है। कहाँ बनता है? यानी आरबीसी की बात करें, डब्ल्यूबीसी की बात करें या प्लेटलेट्स की बात करें, सभी के सभी बनता है मेरुरज्जु में। कहाँ बनता है? मेरुरज्जु में बनता है, ये याद रखिएगा। ये याद रखने वाली बात इंपॉर्टेंट। चलिए मुख्य बातें हैं आप, आप तक बता दिए। ठीक है, यहां तक क्लियर हो गया होगा। आइए अगला प्रश्न हम लोग आते हैं। अगला प्रश्न आपका क्या है? निम्नलिखित में कौन बीज उत्पन्न करता है? तो बीज उत्पन्न करने वाला आपका है जिम्नोस्पर्म। क्या है? जिम्नोस्पर्म। चलिए जिम्नोस्पर्म के बारे में जान लीजिए क्या होता है। जिम्नोस्पर्म जो होता है बगैर फूल के फल देता है। क्या होता है? इसमें फूल नहीं होते, फूल के बगैर फल देता है। ठीक है, फूल के बगैर फल देता है, ये याद रखिएगा। और इसमें जो होता है वैस्कुलर बंडल मतलब जाइलम और फ्लोएम पाया जाता है, जाइलम और फ्लोएम पाया जाता है, ये याद रखिएगा। जाइलम और फ्लोएम जो है ये जटिल ऊतक है, ये जो होता है चार कोशिका का बना होता है, और ये भी कितने कोशिका का बना होता है फ्लोएम, ये भी आपका चार कोशिका का बना होता है, ये याद रखिएगा। जाइलम में जो होता है, पूछ दे अगर प्रश्न क्या कि इसमें चार कोशिका में कितने जीवित, तो इसमें जो होता है एक जीवित होता है, एक जीवित कोशिका, बाकी तीन मृत कोशिका होता है। तीन क्या होता है? मृत कोशिका होता है, मृत कोशिका होता है। जबकि फ्लोएम की बात करेंगे तो फ्लोएम में चार कोशिका में तीन जो होता है जीवित कोशिका होता है, तीन जो होता है जीवित कोशिका और एक मृत कोशिका होता है। एक क्या होता है? मृत कोशिका होता है, ये याद रखिएगा। ठीक है, चलिए थैलोफाइट, यहीं पे आपका एक नाम मिलता जुलता नजर आएगा। क्या नाम मिलता जुलता नजर आएगा? आएगा एंजियोस्पर्म। क्या आएगा? एंजियोस्पर्म। तो मैं बता दूं आपको कि एंजियोस्पर्म क्या होता है। तो एंजियोस्पर्म याद रखिएगा, एंजियोस्पर्म जो है प्लांट का पौधा का वह कैटेगरी है जिसमें फल तो आता है, फूल के बाद आता है, मतलब फूल के बाद फल। एंजियोस्पर्म फल सिर्फ आएगा, फूल नहीं आएंगे, उसे हम लोग जिम्नोस्पर्म कहते हैं। क्या कहते हैं? जिम्नोस्पर्म कहते हैं। तो I hope यहां तक क्लियर हुआ। आगे हम लोग बढ़ते हैं। ठीक है, चलिए, यानी एक एक चीज आपको जो डाउट हो, ज्ञान हर का नंबर आपके पास है, व्हाट्सअप नंबर है, आप उस पर मैसेज करिए, प्रयास करने यानी हमारी प्रयास रहेगी आपका प्रश्न का जवाब देने का। कमेंट करके क्वेश्चन यानी आंसर करिए। किसी तरह की अगर त्रुटि लगे तो हमें सुझाव भी करें, सजेस्ट भी करें, हमारा आपका सजेस्ट हमें स्वीकार होगा। आप मुझे कमेंट करेंगे, सजेस्ट करेंगे तो हमें अच्छा लगेगा और बेहतर करने का और बेहतर करने का प्रयास करेगा।
स्पष्ट रूप से मैं आपको समझा पा रहा हूँ कि नहीं समझा पा रहा हूँ, इस चीज़ को भी आप हमें बताएँ। मैं आपकी बात को कदर करूँगा, आपकी भावनाओं को समझूँगा और मैं जो है आपको अपने जीवन का एक मोटिवेटर मानूँगा। जब कमेंट करके मुझे सजेस्ट करेंगे, बताएँगे कि हाँ इस तरह से कीजिए, ये कीजिए, ये यहाँ पे थोड़ा ये आंसर आना चाहिए। आप करेंगे, लॉट ऑफ क्वेश्चंस है, बहुत सारे, सबके तरीके अलग-अलग हो सकते हैं। देखिए इस पांच उंगली है, पांचों उंगली जो है आपस में इक्वल नहीं है, है एक ही, यानी ऑर्गन एक ही है, एक ही का पार्ट्स है, बट पांचों इक्वल नहीं है। तो इसी तरह से जितने भी स्टूडेंट्स हमारे, यानी जितने भी हमारे साथी हैं, फ्रेंड्स हैं, मैं सभी को इक्वलिटी वे में समझा तो नहीं पाऊंगा। कोई किन्हीं को फर्स्ट टाइम में समझ में आ रहा होगा, किन्हीं को नहीं आ रहा, तो उनके पास वीडियो है, लगातार आप देख सकते हैं। फिर भी नहीं समझ में आए तो आप कमेंट करके जरूर पूछिए हमसे, हम आपको बताने का प्रयास करेंगे। ठीक है, ज्ञान घर यूट्यूब चैनल ये याद रखिए, आप भी चैनल से जुड़े हैं, जुड़े हैं तभी देख रहे हैं। जो साथी आपके नहीं जुड़े हुए हैं, वो नहीं जान रहे हैं, उन तक चैनल को पहुंचा दीजिए। ज्ञान घर से जो बिहार दरोगा में क्वेश्चन पूछी गई है, डायरेक्ट क्वेश्चन आया है। Bihar SSC, BPSC, sorry, BPSC teacher की बात करें, उसमें जो प्रश्न पूछा गया है डायरेक्ट आया है, ये याद रखिए। अब बारी है बिहार SSC की, और बिल्कुल टकरा करके ही रहेंगे। जब एग्जाम दे करके आएंगे तो आपको हम बताएंगे क्वेश्चन। ठीक है, अभी से हम क्या बताएं, अभी से हम क्या बताएं, एक शेर है ना हसरत मोहानी का, या ये नहीं सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। मतलब अभी से क्या बताए ऐसमा तुझे, मतलब हम कंप्लीट याद नहीं आ रहा, ये कंप्लीट हमको मुझे बता दीजिएगा। मतलब सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। ठीक वही प्रश्न आपके अंदर दम रहेगा तो क्वेश्चन ऐसी धा हो जाएगा, क्वेश्चन आसान भी रहेगा और आप उसको नहीं जान रहेंगे तो आसान भी भारी लगेगा। यहाँ से कंसेप्ट क्लियर होना जरूरी है। आइए, मशरूम में बहुतायत में मिलता है, क्या मिलता है? प्रोटीन मिलता है। मशरूम में क्या मिलता है? प्रोटीन मिलता है। एक बात याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा प्रोटीन जो होता है मशरूम में ही मिलता है। मैक्सिमम प्रोटीन यानी सबसे ज़्यादा प्रोटीन की बात अगर करेंगे तो ज़्यादा प्रोटीन मशरूम में मिलता है। दूसरी बात याद रखिएगा कि मशरूम जो है एक परपोषी यानी स्वपोषी नहीं है, परपोषी पौधा है। क्या है? परपोषी पौधा है ये, ये याद रखिएगा। दूसरी बात याद रखिएगा कि मशरूम जो है इस ये जो है बेटा है किसका? कवक का बेटा है, ये याद रखिएगा। यानी कवक फैमिली से आता है, फंगी का बेटा है मशरूम, इसमें सबसे ज़्यादा प्रोटीन पाया जाता है। और एक यह परपोषी है, परपोषी है, ठीक है, प्लांट यानी क्यों इसमें जो है हरित लवक नहीं पाया जाता, हरित लवक, हरित लवक नहीं पाया जाता, ये याद रखिएगा, हरित लवक नहीं पाया जाता है। ठीक है, चलिए तो आइए अगला प्रश्न हम लोग आते हैं। आंसर क्या हो जाएगा? प्रोटीन चार का पांचवा आते हैं।
एंथ्रेक्स यानी पांचवा क्वेश्चन क्या है? एंथ्रेक्स निम्नलिखित में से पाया जाता है। निम्नलिखित में सबसे पहले जानिए कि एंथ्रेक्स क्या है। एंथ्रेक्स एक बीमारी है जो शाकाहारी जंतु में पाया जाता था, शाकाहारी जंतु में पाया जाता था, लेकिन कुछ दिनों से यानी कुछ सालों से, दिन नहीं कह सकते, कुछ सालों से मांसाहारी में भी पाया जा रहा है। क्या जा रहा है? मांसाहारी में भी पाया जा रहा है। ये जीवाणु में होने वाला बीमारी है, सॉरी जंतु में होने वाला बीमारी है। किससे? जीवाणु से। सब पहले पाया जाता था शाकाहारी में, लेकिन अब पाया जा रहा मांसाहारी में भी पाया जा रहा है। तो हमारा आंसर यानी मांसाहारी में किसमें पाया गया था? कुत्ता में पाया गया। अगर लेटेस्ट के हिसाब से देखें तो हमारा कुत्ता तो आंसर हो जाएगा, लेकिन ये स्टार्ट हुआ था शाकाहारी से, तो शाकाहारी भी हमारे ऑप्शन में है, भैंस है, भेड़ है, घोड़ा है, ठीक है। तो इन सब की बात करेंगे तो हमारा आंसर होगा मोर देन, यानी यहीं पे ऑप्शन होता more than above, more than above, यही ऑप्शन में आ जाता है आपका E number is the correct answer होगा, मोर देन एबव, एक से ज्यादा, ठीक है। चलिए आइए अगला प्रश्न हम आते हैं। क्या मानव शरीर, मानव के शरीर में सामान्यतः रक्तदाब होता है? तो कितना होता है? 120 से 80। 120 यानी सिस्टोलिक कितना होता है? 120। डायस्टोलिक कितना होता है? तो ये होता है आपका 80, ठीक है। क्या इसको जो है मीजर किया जाता है किसमें? पारा में किया जाता है, यानी M M of H G लिखेगा, पारा तो में लिखेगा, यानी कौन से धातु में? M F of H G mercury में ही किया जाता है, किसमें? मरकरी में। और एक बात इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, 76, 76 M M of H G, M M of H G जो है 76 एम एम ऑफ एच जी, ये होता है 1 बार के बराबर, 1 ए टी एम कह लीजिए, 1 ए टी एम ही रखिए, सुपर, सुपर होगा, 1 ए टी एम या 1 बार, बोथ आर इक्वल. पहले एटीएम यूज किया जाता था, लेकिन अब क्या यूज किया जा रहा है? बार यूज किया जा रहा है। अब बार यूज किया जा रहा है आईयूपीए के द्वारा, इंटर है ना, आईयूपीए के द्वारा जो है बार यूज किया जा रहा है। आईयूपीए का फुल फॉर्म क्या है? International Union Pure and Applied Chemistry. IUPAC का फुल फॉर्म, यानी पहले एटीएम हुआ करता था, अब क्या हो रहा है? बार होने लगा है, ठीक है। चलिए तो ये याद रखिएगा, लेकिन एक चीज यहाँ याद रखिएगा, आपसे पूछ देगा नाड़ी दाब, क्या पूछेगा? पल्स, पल्स प्रेशर पूछ देगा, नाड़ी दाब। तो याद रखिए 120 और 80 के बीच डिफरेंसेस कितना है? 40 का। इस 40 को बोला जाता है नाड़ी दाब। क्या बोला जाता है? नाड़ी दाब। ये याद रखिएगा, 40 से एक सौ, यानी 120 से 80 के बीच जो डिफरेंसेस है 40 का, इसी को कहा जाता है पल्स प्रेशर या नाड़ी दाब, ठीक है। चलिए आइए अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न आपका, मानव के हृदय में कुल कितने चैम्बर होते हैं? तो मानव के हृदय में कुल 4 चैम्बर होते हैं। कौन कौन चैम्बर होते हैं? तो ये हमारा राइट, ये हमारा लेफ्ट, ठीक है, याद रखिए, राइट एट्रियम, राइट वेंट्रिकल, चलिए लेफ्ट एट्रियम, मतलब दो एट्रियम होता है, मतलब अलिंद। इसकी बात अगर हम हिंदी में करेंगे तो अलिंद, एट्रियम, और वेंट्रिकल, वेंट्रिकल, ठीक है। चलिए आए बात समझ में, चार चैम्बर याद रखिएगा। वेंट्रिकल को बोला जाता है निलय, क्या बोला जाता है? निलय। एट्रियम वाला जो पार्ट्स है इसमें सिर्फ अशुद्ध ब्लड आता है। क्या होता है? अशुद्ध ब्लड आता है। वेंट्रिकल का ही पार्ट है, ये सप्लाई करता है शरीर में शुद्ध ब्लड। वेंट्रिकल शुद्ध ब्लड सप्लाई करता है। आपसे अगर प्रश्न पूछ दे कि हृदय का कौन सा कोष्ठक है जो शरीर में शुद्ध रक्त देता है, तो आप याद रखिएगा लेफ्ट वेंट्रिकल। कौन सा? Left ventricle. और जो है आपसे ये प्रश्न पूछे कि हृदय का कौन सा चेंबर है, हृदय का कौन सा चेंबर है जिसमें, जिसमें लंग्स यानी फेफड़ा से शुद्ध ब्लड आता है हृदय तक, ये रिसीव करता है, तो ये हमारा राइट वेंट्रिकल। कौन है? राइट वेंट्रिकल। मतलब वेंट्रिकल वाला पोर्शन में शुद्ध रक्त आते हैं और एट्रियम वाले पोर्शन में अशुद्ध रक्त आते हैं, ये याद रखिएगा। अशुद्ध रक्त कहने का मतलब डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, मतलब उसमें ऑक्सीजन की लेवल कम होगी, कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल ज़्यादा होगा, इसी को हम लोग अशुद्ध ब्लड कहते हैं। तो याद यहाँ रखिएगा। और इसके बारे में मुख्य बातें याद रखिएगा। हृदय के बारे में, हृदय की अगर वजन पूछे तो बताइएगा 350 ग्राम। क्या ये जनरली होता है? नहीं, महिलाओं में मतलब स्त्री में है 300 ग्राम होता है। कितना होता है? 300 ग्राम। 50 ग्राम इसमें कटौती होता है। इसीलिए जो लेडीज होती हैं बहुत भावुक होती हैं, इमोशनल होती हैं विथ रेस्पेक्ट टू मेल के रेस्पेक्ट में, यानी फीमेल ज़्यादा भावुक किसके रेस्पेक्ट में? पुरुष के रेस्पेक्ट में, क्योंकि वहाँ हार्ट की जो साइज़ है थोड़ी कम है, इसलिए कुछ भी बात बोलते हैं उन्हें चोटिल हो जाती है, उन्हें आंसू आ जाता है। इसलिए चोटिल करने से, जख्म देने से बचिए, यानी आपकी बातों से किन्हीं के ऊपर, यानी किन्हीं की आंखों में, यानी किन्हीं की आंख नम ना हो, इससे बचिए, इससे बचने का प्रयास करिए, राइट। चलिए यहाँ पे एक और प्रश्न आएगा, क्या आएगा कि हृदय के जो बाहरी लेयर होता है, झिल्ली होता है, उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं कार्डियक। क्या बोलते हैं? पेरिकार्डियम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पेरिकार्डियम। पेरिकार्डियम यानी हृदय के जो बाहर झिल्ली होता है उसे हम लोग पेरिकार्डियम कहते हैं। और एक प्रश्न और कि हृदय में जो कोशिका पाया जाता है उस कोशिका का नाम क्या होता है? तो कार्डियक कोशिका होता है। मतलब क्या होता है? कार्डियक कोशिका। जो भी प्रश्न बनना था हम आपको बना, कार्डियक कोशिका। एक प्रश्न और आपसे पूछेगा कि कार्डियक के बारे में यानी हृदय के बारे में अध्ययन क्या कहलाता है? तो कार्डियक विज्ञान कहलाता है। क्या कहलाता है? कार्डियक विज्ञान कहलाता है। ये याद रखिएगा, कार्डियक विज्ञान, हृदय के बारे में अध्ययन कहलाना कार्डियक विज्ञान या क्या बोलेंगे? कार्डियोलॉजी। कार्डियोलॉजी, कार्डियो का मतलब होता है हृदय, हार्ट, लॉजी का मतलब होता है स्टडी, अध्ययन, ठीक है। I hope यानी इससे यानी हार्ट से संबंधित अब आपका कोई भी प्रश्न छूटने वाला नहीं है। जब आपको लगे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, हम आउट ऑफ प्लेन हो गए, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आइए बात कर रहे थे हम अगला क्वेश्चन पे।
मानव शरीर में जल की मात्रा होती है, कितनी होती है? तो मानव शरीर में जल की मात्रा तो ऐसे 65 परसेंट होती है, 65 परसेंट, ठीक है। सबसे ज्यादा अगर पूछा जाए, सबसे ज्यादा 65 परसेंट नहीं है तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? 80 percent. D number is the correct answer. अगर आपसे पूछे प्रश्न, क्या पूछे कि सबसे ज्यादा शरीर के किस अंग में जल होता है, याद रखिएगा फेफड़ा में। फेफड़ा में मानव शरीर के सबसे ज्यादा भाग जो है, सबसे ज्यादा जल जो होता है यहां होता है 83 परसेंट। सबसे कम कहां? तो सबसे कम अस्थि में। फेफड़ा के बाद और कहां होता है जल? तो आप याद रखिएगा मस्तिष्क में, मस्तिष्क, मस्तिष्क में, ठीक है, कितना? तिहत्तर परसेंट, ठीक है। चलिए उसके बाद अगर आपसे पूछा जाए कि और कहां रहता है, और कहां रहता था, आप वृक्क की बात कर लीजिए, किडनी, वृक्क, ठीक, यहां पे भी अप्रोक्स जो है 70 या 70 से टू, 70 से 72 परसेंट के करीब रहता है। सबसे ज्यादा कहां? फेफड़ा, सबसे कम कहां? अस्थि, मतलब बोन में। अस्थि अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो बोन रखिए, ठीक है। चलिए ये याद रखिएगा, याद रखिएगा, इससे काम आपका बन जाएगा। यानी जो भी संभावनाएं हैं मैं सारी चीज को डिटेल्स आपको देते चलता हूं, इसको आप देखते चलिएगा। आइए अगला प्रश्न हम आते हैं। क्या प्रश्न? भोजन का पाचन निम्न अंग में प्रारंभ होता है, कहां से प्रारंभ? मतलब समझ रहे हैं, प्रारंभ मतलब स्टार्ट, प्रारंभ मतलब स्टार्ट, कहां से प्रारंभ होता है? तो ये आप सबसे पहले लेते हैं फूड को, यानी कॉम्प्लेक्स में लेते हैं, उसको तोड़ते हैं, टूटता। भोजन का टूटना ही पाचन क्रिया कहलाता है, पाचन कहलाता है। भोजन का टूटना यानी break down of food, that is called पाचन। और आप भोजन को तोड़ना कहां से शुरू करते हैं, कहां से शुरू करते हैं बताइए? मुंह से, ठीक है। ये आया, यहां पचा, ये भोजन गया कहां? ग्रास नली, आहार नली में। ग्रास नली से कहां जाएगा? अमाशय। अमाशय से कहां जाएगा बोलिए? छोटी आंत, छोटी आंत, जिसमें से आपका अगर पूछा जाए कि ग्रास नली में क्या पाचन होता है, तो यहां कोई पाचन, नो डाइजेशन, नो पाचन, पाचन क्रिया यहां नहीं होती है, नो पाचन। यहां होता है तो किसी भी फूड का थर्टी परसेंट डाइजेशन होता है, किसी भी फूड का थर्टी परसेंट। यहां अमाशय में जो होता है, अमाशय में प्रोटीन पच जाता है, मतलब सिंपल प्रोटीन, हेवी प्रोटीन वाला नहीं, मतलब मांस मछली में जो पाए, पाई जाने वाले प्रोटीन है उसका डाइजेशन यहाँ नहीं होता अमाशय में। यहाँ सिंपल प्रोटीन, जैसे मान ले आप मिल्क लेते हैं, उसमें दाल लेते हैं, ये सब सिंपल प्रोटीन है, इसकी डाइजेशन आपको अमाशय में हो जाएगी, याद रखिएगा। अब प्लस कार्बोहाइड्रेट, यहाँ तो सिर्फ थर्टी परसेंट ही है, और यहाँ आप करके कम से कम हो जाता है सेवेंटी परसेंट। जो भी फूड खा रहे हैं आप, जो भी फूड खा रहे हैं उसका सेवेंटी परसेंट यहाँ जाकर के छोटी आंत में जो है यहाँ आपका हंड्रेड परसेंट हो जाता है। तो आपसे पूछा जाएगा, प्रारंभ पूछा है कहाँ से स्टार्ट होती है, तो मुंह गुहा से स्टार्ट होती है। अंत कहाँ हो जाती है, खत्म कहाँ होगी, तो खत्म हो गया आपका कहाँ, छोटी आंत में। कहाँ होगी? छोटी आंत में, ये याद रखिएगा। मैक्सिमम यानी मैक्सिमम डाइजेशन कहाँ होता है? तो छोटी आंत में, स्मॉल इंटेस्टाइन में। स्टार्ट कहाँ से होता है? माउथ से शुरू होता है। यहीं पे अमाशय में एक याद रखिएगा, एक बच, यानी प्रोटीन पचाने वाला, मिल्क को पचाने वाला एक प्रोटीन है, मिल्क को पचाने वाला एक प्रोटीन है, उसका नाम है रेनिन। क्या है? रेनिन। किसी किसी बच्चा जो छोटा बच्चा होता है, नौनिहाल बच्चा, नवजात शिशु, उसमें मिल्क नहीं पचता है, तो उसमें नहीं पचने का वजह एक क्या है? रेनिन का कमी होना। रेनिन का कमी होगा तो उस बच्चे में जो है मिल्क क्या होगा? मिल्क डाइजेस्ट नहीं होगा, वो पिएगा और उल्टी करेगा। तो यही कहावत में कहते हैं, पिया दूध किया उल्टी, उल्टी में क्या? दही, मतलब पिया दूध और उल्टी किया दही। ये कहावत प्रचलित कहावत है, बच्चों में देखिएगा, पिएगा तुरंत। अब ये प्रश्न ये उठता है कि पिया था दूध, दूध क्या है? दूध पिया फिर उल्टी जो है, वोमिटिंग जो है, दही कैसे कर दिया, मतलब दही के तरह जमा रहता है। तो ये इसका जो है मुझे कमेंट करके आंसर करेंगे, ठीक है। चलिए जरूर करेंगे, मुझे विश्वास है आप पे, करेंगे, इसको लाइटली नहीं लेंगे। तो ये आपका ये चार्ट हम बता दिया आपको कि जहां सबसे ज्यादा पाचन होती है। तो देख लीजिए यहाँ अमाशय में देखिए, अमाशय के अम, जो है वाल होता है, यानी अमाशय में एक एसिड पाया जाता है जिसका नाम है एच सी एल, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए बाकी तो बातें बहुत है, लेकिन जो एक क्वेश्चन पे इतना अगर हम लोग कर लेते हैं तो बहुत इनफ है। अगला जो क्वेश्चन आएगा इससे तो इसके आगे आने वाली जानकारी होगी, मैं उसे प्रयास करूंगा बताने का। चलिए तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? मुख गुहा आंसर नहीं जो है नौ का हो जाएगा। आइए अगला प्रश्न में हम लोग आते हैं। सूरज की रोशनी से हमें क्या प्राप्त होता है? तो सूरज की रोशनी से हमें विटामिन डी प्राप्त होता है, हमने अभी बताया आपको, विटामिन डी सूरज की रोशनी से मिल जाएगा। और मैंने आपको बताया कि शुद्ध रूप से कौन सी विटामिन हमारा शरीर बनाता है, तो हमारा शरीर शुद्ध रूप से विटामिन के बनाता है, एक, एक और एक, सिर्फ और सिर्फ विटामिन के, ठीक है। हमारे शरीर में जो प्रोटीन्स है, दो तरह, सॉरी विटामिन दो तरह के हैं, एक वसा घुलनशील है और एक जल घुलनशील है। वसा, वसा में जो घुलने वाला है हमारे पास एडेक है, ए डी ई के, एडेक, ठीक है। ये हमारा वसा सॉल्युबल है, बाकी जितना भी विटामिन है सब के सब जल में घुलनशील है। चलिए अगला प्रश्न आइए हम लोग। एक याद रखिएगा कि विटामिन डी का दूसरा नाम भी होता है, यानी हार्मोनल रेक्टिफेनॉल करते हैं इसको, शायद रेक्टिफेनॉल करके है, रेक्टिफेनॉल यानी एक विटामिन डी का एक हार्मोनल कंडीशन भी होता है। चलिए इसका विटामिन डी का जो है अनदर नेम मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा, हो सकता है कि मैं थोड़ा मिस्टेक कर रहा हूँ इस नाम में, तो आप जब कमेंट करेंगे, यानी रेटिफेनॉल, रेक्टिफेनॉल तो कुछ इस तरह से नाम है, बट, बट थोड़ी सी श्योरिटी के लिए आप मुझे कमेंट करके थोड़ा मैं श्योर हो जाऊंगा इससे संबंधित। चलिए ठीक है, यानी विटामिन डी जो होता है बोन को स्ट्रांगनेस प्रोवाइड करता है, ये याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न क्या है?
निम्नलिखित में किसकी वेधन क्षमता सबसे अधिक होती है? वेधन क्षमता सबसे वेधन क्षमता गामा की अधिक होती है। सबसे ज्यादा किसकी होती है? गामा की होती है। सबसे कम अगर बात किया जाए तो सबसे कम अल्फा की होती है। यहीं पे एक बात और याद रखिएगा, अगर आपसे पूछ दिया जाए कि अल्फा बीटा गामा में ऋणात्मक कौन होता है, तो आपका अल्फा जो है ये नेगेटिव होता है। धनात्मक कौन होता है? तो धनात्मक हमारा बीटा होता है। ठीक है, न्यूट्रल कौन होता है? तो ये हमारा जो है गामा जो है ये न्यूट्रल होता है, ये याद रखिएगा। सबसे ज्यादा भेदन क्षमता किसका होता है? गामा का, उसके बाद किसका? बीटा का, उसके बाद किसका? अल्फा का। ये याद रखिएगा। भेदन क्षमता मतलब पेनेट्रेटिंग पावर, चोट पहुंचाने की पावर, चोटिल करने का, जख्मी करने का जो कैपेसिटी होता है, क्षमता होती है, यानी क्षमता होता है किसका होता है? अल्फा का सबसे ज्यादा, उसके बाद किसका? बीटा का, उसके बाद किसका? गामा का। एक मुख्य बात याद रखना कि अगर आपसे पूछ दिया जाए अल्फा बीटा गामा में न्यूट्रल कौन है, तो गामा न्यूट्रल है। ऋणात्मक कौन है? अल्फा है। धनात्मक कौन है? बीटा है। ये याद रखिएगा। अल्फा पार्टिकल अगर एक हो जाएगा तो दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन को लेकर के जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि एक हीलियम के मास के बराबर ये लेके जाएगा। ठीक है, एक हीलियम के मास के बराबर लेकर के जाएगा। अगर बीटा रे को हम पास कराएंगे तो ये एक इलेक्ट्रॉन को लेकर के जाएगा, ये याद रखिएगा। आइए अगला प्रश्न, इसका आंसर क्या हो जाएगा? भेदन क्षमता सबसे ज्यादा गामा किरण के, C number is the correct answer, C number is the correct answer. आइए अगला प्रश्न ग्यारह नंबर हो गया, बारह नंबर, सोडियम क्लोराइड में होता है क्या होता है? देखिए सोडियम क्लोराइड का फॉर्मूला क्या है? NaCl। इसमें जो है Na है धातु और Cl अधातु। जब धातु और अधातु मिलेगा तो इसमें जो बनाता है आबंध, जोड़ने का क्रिया, इसी को कहते हैं आबंध। क्या कहते हैं? आबंध। इसको हम लोग कहते हैं आबंध, यानी जुड़ा, जुड़ाव जो होता है, जोड़ने, बॉन्डिंग को हम लोग आबंध कहते हैं। और एक है धातु और एक है अधातु, तो इसको हम लोग कहते हैं आयनिक आबंध। क्या कहते हैं? जब धातु और अधातु के बीच संबंध होगा तो उस संबंध का नाम पड़ेगा आयनिक आबंध। क्या पड़ेगा? आयनिक आबंध। तो यानी आयनिक कहाँ कहाँ है ऑप्शन? विद्युत इलेक्ट्रॉनिक बॉन्ड, ये आपका आंसर है। विद्युत विद्युत संयोजी आबंध, B number is the correct answer, B number is the correct answer. इसको हम लोग बोलते हैं ionic bond, electron donating bond option में हम कहेंगे, ठीक है, इलेक्ट्रॉन कोऑर्डिनेटिंग बॉन्ड, ये हमारा यानी किसी तरह से भी बोला जा सकता है। तो यानी जब भी ये याद रखिए कि धातु और अधातु के बीच जब बॉन्ड होते हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं? आयनिक बॉन्ड, विद्युत संयोजी आबंध कहते हैं। ठीक, आइए अगला प्रश्न। अगला प्रश्न, जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो जिप्सम का रासायनिक सूत्र कॉपर सल्फेट यानी कैल्शियम सल्फेट और टू एच टू ओ होता है, ये याद रखिएगा। यहीं से अगर आपसे पूछ दिया जाए पॉप प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला क्या होता है, तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला कैल्शियम सल्फेट और इंटू हाफ एच टू होता है, हाफ एच टू ओ। ये है हमारा प्लास्टर ऑफ पेरिस का फॉर्मूला। ये हमारा है जिप्सम का फॉर्मूला याद रखिएगा, ठीक है। और डेड एस की बात पूछे, डेड एस का फॉर्मूला क्या होता है? डेड एस, तो डेड एस का फॉर्मूला होता है C S O four, calcium sulphate, ठीक है। यानी हमारा जो हो गया C A S O four into two H two O को हीट किए तो हमारा क्या दिया? प्लास्टर ऑफ पेरिस दिया। हीट किया, ये सिंबल है, गर्म किए तो, और जब इसको गर्म किए तो ये हमारा एस दिया, ठीक है, ये वाला दिया। चलिए तो आंसर क्या हो जाएगा तेरा का? A number answer, correct answer. आइए अगला प्रश्न क्या है? सोडा वाटर बनाने के लिए प्रयोग होने वाली गैस है, तो सोडा वाटर में प्रयोग होने वाली गैस कार्बन डाइऑक्साइड है। कार्बन डाइऑक्साइड है, जो भी हमारे पास सॉफ्ट ड्रिंक है उसमें जो हमारा गैस होता है, कौन सा गैस होता है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस होता है। कौन सा गैस होता है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस होता है, ये याद रखिएगा। चलिए ठीक है, आइए कार्बन डाइऑक्साइड को ही क्या बोला जाता है? बोलिए, ड्राई आइस। हाँ ठीक, सही बोले। आइए अगला प्रश्न क्या करा है? निम्नलिखित में से कौन सा एक तत्व है? एक तत्व, देखिए मानिक, नीलम, पन्ना, ये सब तत्व नहीं है, ये सब मैटर है। और ये आपका हीरा जो है ये एलिमेंट है, तत्व है, ठीक है। दुनिया में सबसे हार्डेस्ट, सबसे हार्डेस्ट पाया जाने वाला कौन है? हीरा है। सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा हार्ड कौन है? हीरा है। आइए अगला प्रश्न हम लोग आते हैं। हीरा किसका बेटा है? कार्बन का बेटा है। कार्बन का बेटा है। चमकदार होता है, विद्युत का बट कुचालक होता है, विद्युत को कंडक्ट नहीं कर पाता है। देखिए तार खींचने के लिए, तार खींचने योग्य सबसे अच्छा धातु कौन सा है? तो ये आप याद रखिए सोना एक ग्राम में कम से कम तीन किलोमीटर जाएगा। एक ग्राम में कितना? तीन किलोमीटर जाएगा, ये लंबी दूरी, ये याद रखिएगा। और सबसे अच्छा यानी तार खींचना है तो हमको किसको? सोना को प्रयोग करें, यानी जो हम प्रयोग करेंगे। आइए अगला प्रश्न में क्या है? और सबसे अच्छा विद्युत का चालक पूछता तो क्या बताते आप? सोना तो है महंगा, लेकिन उसके बाद तो उसके बाद आप चांदी को बताते, क्या बताते? चांदी को। आइए कार्बन का शुद्धतम रूप क्या है? तो कार्बन का शुद्धतम रूप जो है हीरा है। कार्बन का शुद्धतम रूप कौन है? हीरा। तो यहीं पे आपसे एक प्रश्न ये पूछा जा सकता है कि कार्बन का अशुद्धतम रूप कौन है? तो कार्बन का अशुद्धतम रूप जो है कोयला है। ये अशुद्धतम रूप है, अशुद्धतम रूप है, ठीक है। और हीरा जो है शुद्धतम रूप है। हीरा क्या है? शुद्धतम रूप है। चलिए ठीक है, आइए अगला प्रश्न हम लाते हैं। भारी जल का अनुभार है, तो भारी जल देखिए हाइड्रोजन का जो होता है तीन, हाइड्रोजन का जो होता है तीन आइसोटोप होता है, समस्थानिक होता है। एक होता है प्रोटियम एक जीरो, एक होता है ड्यूट्रियम एक एक, और एक होता है ट्रिटियम एक दो, ठीक है। यहां पर मास पूछा जाए तो एक ग्राम, यहां पे मास पूछा जाए तो दो ग्राम, ठीक है।
और यहाँ पे मास पूछा जाता है तीन ग्राम, ये याद रखिएगा। मतलब यहाँ पे मास क्या होता है, एटॉमिक मास बराबर होता है, एटॉमिक मास को हम लोग एस रिप्रेजेंट करते हैं, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन। यहाँ न्यूट्रॉन ऊपर वाला हमारा न्यूट्रॉन बता रहा है, यहाँ न्यूट्रॉन है जीरो। आपसे पूछेगा अगर कि है, किस एलिमेंट में न्यूट्रॉन जीरो होता है, तो एक ही और एक ही है, वो हाइड्रोजन है और उसका नाम है प्रोटियम, जिसमें न्यूट्रॉन नहीं होता है, न्यूट्रॉन नहीं होता। आपसे पूछा जाएगा कि हाइड्रोजन का किस समस्थानिक में न्यूट्रॉन नहीं होता है, तो आप याद रखिएगा प्रोटॉन, प्रोटियम में न्यूट्रॉन नहीं होता। इसका एटॉमिक मास कितना होता है, वन, वन प्लस जीरो तो वन हो गया। इसमें प्रोटॉन हमारे जो है ड्यूट्रियम में एक प्रोटॉन और एक न्यूट्रॉन होता है, इसलिए इसका मास कितना हो गया, आप मास जानते हैं प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, प्रोटॉन की संख्या कितना एक, न्यूट्रॉन की संख्या कितना एक, तो ये मिलकर कितना हो गया एक प्लस एक ये दो हो गया। यहाँ ट्रिटियम की बात करेंगे, यहाँ प्रोटॉन कितना एक, न्यूट्रॉन कितना दो, तो मिलकर कितना हो गया तीन। माने ट्रिटियम में हाइड्रोजन का मास है तीन ग्राम, ड्यूट्रियम में हाइड्रोजन का मास है दो ग्राम और प्रोटियम में हाइड्रोजन का मास है एक ग्राम, यानी एच टू ओ में प्रोटियम है हाइड्रोजन का समस्थानिक और भारी जल में डी टू ओ में ये ड्यूट्रियम है, तो यहाँ पे मास कितना हो जाएगा, यहाँ एक हाइड्रोजन का हो गया दो, तो यहाँ दो हाइड्रोजन का कितना हो गया चार, प्लस ऑक्सीजन का सोलह, तो मिलके कितना बीस। यानी ड्यूट्रियम में भारी जल में, डी टू ओ में भारी जल में जो एटॉमिक मास होता है कितना होता है ट्वेंटी ग्राम होता है, अठारह का बीस, यानी आंसर हो जाएगा, आप मिला लीजिएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न में आइए हम लोग। अगला प्रश्न है हमारे पास क्या है, गोबर गैस का प्रमुख अवयव है कौन है, मीथेन है। कौन है, मीथेन है। मीथेन का फॉर्मूला याद रखिए सी एच फोर, जिस जो बना होता है एक कार्बन और चार हाइड्रोजन के, एक कार्बन और चार हाइड्रोजन के बना होता है। गोबर गैस का प्रमुख अवयव जो है मीथेन है, जिसका फॉर्मूला सी एच फोर है और इसका यूज जो है सिंथेसिस गैस में किया जाता है। क्या किया जाता है, सिंथेसिस गैस, मतलब carbon C H four plus हमारे पास जो है अगर हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं तो ये हमारा जो बनता है सिंथेसिस गैस में, ये बनता है हमारा कौन सा गैस बोलिए, एक होता आपका H two plus C O. जब हम लोग मिलाते हैं इसको तो इसको हम लोग सिंथेसिस गैस, यानी इसी को हम लोग वाटर गैस के भी नाम से जानते हैं। क्या जानते हैं, वाटर गैस के नाम से जानते हैं, वाटर गैस के नाम से जानते हैं। ठीक है, चलिए आइए अगला प्रश्न हम लोग आते हैं। हेमेटाइट किसका अयस्क है, तो हेमेटाइट लोहा का अयस्क है। हेमेटाइट का फॉर्मूला देख लीजिएगा F E two O three, ये होता है हेमेटाइट का। हेमेटाइट जो अयस्क है किसका है, लोहा का है। डी का यानी बीस का डी आंसर करेक्ट आंसर। आइए अगला प्रश्न हम लोग आते हैं।
पृथ्वी में उपलब्ध सबसे कठोरता पदार्थ कौन है? हमने अभी आपको बताया कि सबसे विश्व में सबसे कठोर कौन है? हीरा है। आंसर क्या हो जाएगा? हीरा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न में आते हैं हम लोग। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस माध्यम का अपवर्तनांक सबसे कम है? सबसे कम है तो या, ये याद रखिएगा, अपवर्तनांक सबसे कम हम कैसे निर्धारित करते हैं? जैसे मान लीजिए ये ग्लास है, अपवर्तनांक कहते किसको है? अपवर्तनांक उसको कहते हैं जहां पे यानी मीडियम चेंज हो जाए। क्या हो? मीडियम चेंज हो जाए तो वहां उसमें हम लोग प्रकाश के रिस्पेक्ट में बात करेंगे तो अपवर्तनांक हुआ। मीडियम चेंज होने से क्या होगा? जब आप ही देखिए, आप एक एनएच पे हैं और जब आप बाइक ड्राइव कर रहे हैं एनएच पे, और जब वही बाइक और आप भी वही हैं गली में ड्राइव करेंगे तो दोनों में आपका किस में चेंजिंग आएगा? गति में चेंजिंग आएगा। एनएच पे जो गति होगा आपका, गली में वो गति नहीं होगा। मतलब मीडियम चेंज होने से गति पे प्रभावित होता है, और जब गति प्रभावित होगा तो एंगल भी प्रभावित होता है, कोण भी प्रभावित होता है, उसी को हम लोग अपवर्तनांक कहते हैं। और अपवर्तनांक को हम लोग म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। ये याद रखिए। देखिए मैं बता रहा हूं मैंने कि इसको मान लेते हैं मीडियम वन, ये म्यू वन है, इसमें एंट्री मारा, इसमें एंट्री मारा, तो इसको मान लेते मीडियम टू, वन से टू में एंट्री मारा था। देखिए अपवर्तनांक उसका निकलता है जिसमें प्रकाश एंट्री मारती है। तो प्रकाश किसमें एंट्री मार रही है? दो में मार रही है, आ कहां से रही है? वन से आ रही है। तो ये हम लोग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को हम लोग म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। आ कहां से रही है? दो। हमने क्या बताया, अपवर्तनांक किसका निकलेगा? जिसमें प्रकाश एंट्री मार रही है। प्रकाश किसमें एंट्री मार रही है? दो। लिखने का तरीका, जिसमें एंट्री मारी वो पहले, जहां से प्रकाश आ रही है वो बाद में। ठीक है, जो पहले लिखे मतलब जिसमें एंट्री मार रही है उसका जो वेग होगा, वेलोसिटी, वेग, वेग मीडियम टू का ऊपर, जो वेग हमारा आ रहा है, वेग कहां बोलिए, वन से वेग हमारा क्या है, वेग वन है। चलिए अब बताइए मुझे, यहां हमारा जो मीडियम, ये मान लो हमारा ये ठोस एरिया है, क्या है ये ठोस है, और यहां पे हमारा गैस एरिया है। तो गैस एरिया में कोई भीड़ भाड़ नहीं है, तो वहां पे वेग क्या होगा, ज्यादा होगा। ठोस वाला एरिया में भीड़ भाड़ ज्यादा है, मतलब मॉलिक्यूल्स आपस में कंपैक्ट है, तो यहाँ पे हमारा वेग क्या होगा, कम होगा। अब आप मुझे बताइए, जो रेशियो निकालिएगा वेग का, यहाँ वेग कम है, यहाँ वेग ज्यादा है, तो इसकी वैल्यू कम आएगी कि ज्यादा आएगी? कम आएगी। तो इससे हमें क्या शिक्षा मिला? शिक्षा ये मिला कि अगर प्रकाश ठोस में जाएगा तो अपवर्तनांक कम होगा, अगर प्रकाश गैस में जाएगा, ठोस से कहां, ठोस से गैस में जाएगा तो अपवर्तनांक ज्यादा होगा, अगर प्रकाश गैस से ठोस में जा रही है तो अपवर्तनांक कम होगी। तो याद रखिएगा सबसे ज्यादा जो है, सबसे ज्यादा किसमें होगा, सबसे ज्यादा जो है किसमें होगा बताइए, सबसे ज्यादा अपवर्तनांक किसमें होगा?
सबसे ज्यादा अपवर्तनांक जो होगा गैस में होगा, क्योंकि वहां स्पीड क्या होगा, ज्यादा होगा। हमने क्या कहा कि जिसमें प्रकाश एंट्री मारेगी, ये मान लो ठोस, ठोस से आप भेज रहे कहाँ, गैस में, तो यहाँ स्पीड ज्यादा है। हमने कहा क्या कि अपवर्तनांक किसका निकलेगा, जिसमें प्रकाश एंट्री मार रही है, तो यहाँ वेग ज्यादा है, इसका रेशियो बटे जहां से प्रकाश जा रही है उसका, यानी ज्यादा वाला ऊपर कम वाला नीचे, वैल्यू मैक्सिमम आएगा। मतलब गैस का सबसे ज्यादा होगा, ठोस का सबसे कम होगा। अपवर्तनांक याद रखिएगा। आपसे पूछा कि सबसे कम किसमें होगा, ठीक है, सॉरी यानी उल्टा बोला गया, हम उल्टा बोल गए, तो ये हमारा यानी जो है याद रखिएगा कि रेशियो अपवर्तनांक का होगा, यानी जिस मीडियम में जाता है प्रकाश, जिसमें एंट्री मारेगी, क्या करें, जिसमें प्रकाश एंट्री मारती है अपवर्तनांक उसी का निकलता है, ये याद रखिएगा। हमने बताया कि इसमें मीडियम माना हमारा, तो हमारा क्या आ रहा है, प्रकाश वन से आ रहा है, टू में गया, तो जिसमें गया हमारा, ठीक, ठोस में गया, प्रकाश आ कहां से रही है, गैस से आ रही है, इसका वेग कहां रहेगा, नीचे, मीडियम वन नीचे, मीडियम टू ऊपर, जिसमें प्रकाश जा रही है उसका रेशियो इसमें क्या आएगा, कम आएगा। रेशियो क्या आएगा इसमें, कम आएगा। तो अब बताइए सबसे कम किसमें हो जाएगा, सबसे कम बोलिए, अपवर्तनांक सबसे कम हमारा ये हमारा गैस हवा वाला में हो जाएगा। सबसे कम किसमें, हवा में होगा, ठीक है, सबसे कम किसमें, हवा में होगा। चलिए आइए अगला प्रश्न क्या कह रहा, जब किसी वस्तु को सी और एफ के बीच रखते हैं, कहां पे, अवतल दर्पण में, अवतल दर्पण में रखते हैं सी और एफ के बीच। ये हमारा मान लो ये सी है, इसके बीच की दूरी यानी इक्वल डिस्टेंस, यानी यहाँ से यहाँ का जो बराबर दूरी होगा उसी को हम लोग फोकल कहते हैं। फोकस है हमारे पास, कह रहा सी और एफ के बीच, तो ये इमेज जो बनेगा हमारा, इमेज बनेगा कहाँ पे बनेगा, सी के आगे बनेगा, सी के बाद बनेगा, क्या नीचे ही बनेगा तो उल्टा बनेगा, ठीक है, उल्टा बनेगा। अगर आकृति पूछा क्या बोलता, नेचर पूछ देता कि कैसा नेचर का, तो उल्टा बनता, ठीक है। और उल्टा जब बनता तो मतलब क्या होगा, रियल एंड इन्वर्टेड, वास्तविक और उल्टा बनेगा, ठीक है ना, ये याद रखिएगा। चलिए तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, जब किसी वस्तु को सी और एफ के बीच रखते हैं अवतल दर्पण में, तब प्रतिबिंब हमारा बनता है सी के बाद। सी के बाद कैसा बनेगा, तो याद रखिएगा वस्तु से थोड़ा बड़ा बनेगा, वस्तु से बड़ा बनेगा और उल्टा और बोलिए उल्टा और वास्तविक बनेगा, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न में आते हैं हम लोग। एक गोलाकार दर्पण जिसकी वक्रता त्रिज्या आर है कि फोकस दूरी क्या होगा, तो दोनों के बीच रिलेशन है क्या ली, फोकल दूरी जो होता है फोकल लेंथ, ये वक्रता त्रिज्या के आधा होता है, आर बाई टू होता है। आपका दिया है आर दिया है, रेडियस दे दिया है, आपसे पूछा फोकल लेंथ फोकल दूरी, तो आंसर क्या हो जाएगा F U equal to R by two. यहीं पे आपसे रेडियस त्रिज्या पूछ देता तो त्रिज्या बराबर टू एफ, त्रिज्या बराबर टू एफ ये होता। चलिए अगला प्रश्न आइए।
निम्न में से किसमें 25 डिग्री सेल्सियस पर ध्वनि का वेग अधिकतम होता है? तो ये याद रखिए एल्युमिनियम में अधिकतम होता है। और जो वेग होता है वेलोसिटी टेम्परेचर डिपेंडेंसी, ये याद रखिए कितना होता है? 331 प्लस 331 प्लस 0.6 टी, ये टेम्परेचर जो गिवन टेम्परेचर होगा उसको 0.6 से मल्टीप्लाई करिए और उसमें 331 ऐड कर दीजिए, तो उस ताप पे साउंड यानी स्पीड ऑफ साउंड पता चल जाएगा। उस ताप पे जो ताप दिया हुआ, फॉर्मूला याद रखिएगा 331 जो स्पीड का साउंड होता है प्लस उसमें यानी 0.6 को मल्टीप्लाई करना जो गिवन टेम्परेचर है उसको रखिएगा तो आपका ये आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलिए, यानी 25 डिग्री पे सबसे ज्यादा जो है ध्वनि होता है किसमें होता है? एल्युमिनियम में होता है। आइए अगला प्रश्न में हम लोग आते हैं। समुद्री जल में ध्वनि की गति होती है, तो समुद्री जल में 1531 जो होता है ध्वनि की गति होती है 1531 मीटर प्रति सेकेंड। समुद्री जल में ध्वनि की गति 1531 मीटर प्रति सेकेंड होता है, ये याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न आइए। दो सौ तिहत्तर केल्विन का मान होता है, तो दो सौ तिहत्तर केल्विन किसका, जीरो डिग्री सेल्सियस पे कितना होता है? जीरो डिग्री सेल्सियस जो होता है दो सौ तिहत्तर केल्विन का माप होता है। अगर आपसे पूछा है कितना डिग्री फ़ारेनहाइट और बराबर होता है डिग्री सेल्सियस, तो याद रखिएगा माइनस फोर्टी डिग्री पे दोनों बराबर होता है, माइनस फोर्टी डिग्री पे दोनों बराबर होता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आइए। देखिए क्या करा, 80 मीटर की ऊंचाई से एक गेंद गिराई जाती है, चौथे सेकंड में तय की गई दूरी होगी। अब बताइए 80 की मीटर की ऊंचाई से एक गेंद गिराई जाती है चौथे सेकंड में, इसका मतलब तीन तीसरे सेकंड में मुझे पता होना चाहिए। तो इसका मतलब ये हो गया, हम इस तरह के अगर प्रश्न आए तो इसको कैसे निकालेंगे देखिएगा। आप फार्मूला जानते हैं, ऊपर से नीचे आएगा, क्या आएगा फार्मूला होता है एच बराबर, यानी एच बोलिए या एस बोलिए, दूरी का फार्मूला एच या एस, ये होता है U T plus half G T square due to gravitation, चूंकि ग्रेविटेशन दे दिया है, या आपका इसी को हम फार्मूला काइनेमेटिक्स से लिखें तो U T plus half A T square, ये फार्मूला होता है। ठीक है, यहाँ पे यहाँ पे ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है और यहाँ पे मैकेनिकल एक्सेलरेशन है। जब हम लोग काइनेमेटिक्स में पढ़ेंगे तो वहाँ पे हमारा डिस्टेंस का फॉर्मूला होता है एस बराबर U T plus half A T square. जब हम ग्रेविटेशनल पढ़ेंगे ड्यू टू ग्रेविटी तो वहाँ पे हाइट का जो फॉर्मूला होता है, यानी ऊपर से, यानी इस, ये हमारा अर्थ है, ये फ्लोर है, ये जो हाइट हमारा, यानी कोई भी बॉडी हम ऊपर से नीचे गिराएंगे तो इसको लेकर नीचे कौन आएगा, इसको लेकर के आएगा ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन लेकर के नीचे आएगा। ठीक है, ये याद रखिएगा। तो ये फॉर्मूला हमारा हमारा पूछा चौथे सेकंड में, क्या पूछा है चौथे सेकंड में, तो याद रखिए S four minus S three, S four minus S three ये दूरी, तो हमारा देखिए एस फोर का हमारा फॉर्मूला क्या होगा डिस्टेंस का, U T plus half at square. जब स्टार्ट करेंगे हम, जब स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे यू हमारा ज़ीरो है। जब आप चलना शुरू करते हैं, चले नहीं तो इनिशियल वेलोसिटी, इनिशियल वेग जो होता है हमारा वो ज़ीरो होता है। क्या होता है? ज़ीरो होता है। तो ये हमारा कंपोनेंट क्या हो जाएगा? पूरे के पूरे ज़ीरो हो गया। जी का वैल्यू हमें दिया हुआ है, जी का वैल्यू हमको दिया हुआ है तो S four minus S three, तो यानी हमारा ये टाइम फोर है और ये टाइम थ्री है। मतलब एक बार टाइम का कितना वैल्यू रखना है? फोर, और एक बार टाइम का वैल्यू रखना है तीन सेकेंड और चार सेकेंड। ये इससे हमारा अंतर निकल जाएगा। देख लीजिए कैसे निकलेगा। आप यहाँ पे रखिए half G T square minus half G T square, ये हमारा टी फोर वाला टाइम है और ये टी थ्री वाला है। ठीक है, चलिए आई बात समझ में। इसको मैं इरेज कर देता हूँ यहाँ से। मैं ये जो है फॉर्मूला क्यों लिखा, मतलब h बराबर U T plus half G T square, और इसको जीरो क्यों कर दिया, क्योंकि हमारा u जो है जीरो है और जीरो से किसी भी संख्या को गुना करेगा तो जीरो ही होगा। तो यानी s बराबर जो हमारा डायरेक्टली क्या हो गया, हाफ जी टी स्क्वायर हो गया। तो यहीं से मैंने पुट किया तो हमको टाइम कितना लेना है, एक बार टाइम को लेना है फोर सेकेंड और एक बार टाइम लेना है तीन सेकेंड। इसी में जो हमारा निकलेगा तो यहाँ निकाल लीजिए, पुट कर लीजिए। डिस्टेंस हमारा से पूछा है तो क्या हो जाएगा, डिस्टेंस बराबर क्या हमारा हो जाएगा S four minus S three, half G हमारा टेन है, टाइम का वैल्यू रखना चार, चार का स्क्वायर माइनस यहाँ टाइम तीन सेकेंड लेना है, हाफ जी का वैल्यू है टेन हमारा दिया हुआ है और टाइम हमारा रखना तीन सेकेंड, तीन का स्क्वायर। चलिए तो क्या हो जाएगा, ये पाँच मतलब पाँच गुने सोलह माइनस पाँच गुने नौ, तो कितना हो जाएगा अस्सी माइनस पैंतालीस, तो ये हमारा हो जाएगा अस्सी में से पैंतालीस गया पैंतीस, पैंतीस मीटर ये आपका आंसर। यानी चौथे सेकंड में पूछा है तो चौथा सेकंड में जो होगा आपका कितना दूरी होगा जाएगा पैंतीस metre is the correct answer. आई बात समझ में, इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर नहीं समझ में आएगा तो ठीक है। चलिए आइए अगला हम लोग प्रश्न में आते हैं। देखिए जी का मान डैश के साथ बढ़ता है, तो याद रखिए जी जो होता है, जी का जो रिलेशन होता है one by R square, R E square मतलब अर्थ पे। अब मुझे बताइए रेडियस, अगर आकार बढ़ेगा क्या होगा, आकार बढ़ेगा तो रेडियस बढ़ेगा, रेडियस ये बढ़ेगा तो इसका वैल्यू क्या होगा, घटेगा, और ये छोटा रहेगा तो इसका वैल्यू बढ़ेगा। मतलब कैसा संबंध है, व्युत्क्रमानुपाती का है। मतलब रेडियस और जी में, रेडियस और जी में जो संबंध है वो व्युत्क्रमानुपाती का है, और व्युत्क्रमानुपाती का मतलब ही होता है एक बढ़े दूसरा घटे, तो इसका हमको जी का वैल्यू बढ़ाना है तो इसका मतलब इसका वैल्यू घटाना होगा, और इसका वैल्यू कब घटेगा, जब हम हाइट कम करेंगे। हाइट कम करेंगे तो इसका मतलब रेडियस भी क्या होगा, कम होगा, रेडियस भी कम होगा तो जी हमारा बढ़ेगा। जितना नज़दीक में रहेंगे ग्रेविटेसी ज़्यादा लगेगा, जितना दूर जाएंगे ग्रेविटी कम लगेगा। ये याद रखिए। तो ऊंचाई में कमी के कारण जी का वैल्यू बढ़ेगा, ऊंचाई में कमी होगी जी बढ़ेगा, ये याद रखिएगा। और ये संबंध याद रखिएगा, फॉर्मूला, ये आपको फॉर्मूला बहुत काम देगा। जो भी मैं रिलेशन बता रहा हूँ ये बहुत कारगर है, इसे याद रखिए तो आंसर आसानी से किया जा सकता है। चलिए अगला प्रश्न है, पृथ्वी पर किसी वस्तु का भार चंद्रमा चंद्रमा पर इसके भार का कितना, कितने गुना होता है? तो ये तो आपको सबको पता है, वन बाई सिक्स होता है। कितना होता है? वन बाई सिक्स। यहीं पे त्रिज्या पूछ देता तो पृथ्वी और जो है चंद्रमा के बीच का जो त्रिज्या का अंतर ये होता एक बटे चार होता। यही द्रव्यमान पूछ देता कि चंद्रमा पे चंद्रमा का द्रव्यमान पृथ्वी की तुलना में कितना है, तो याद रखिए एक बटे सौ गुना। यानी चंद्रमा का और पृथ्वी का जो द्रव्यमान है, यानी चंद्रमा का द्रव्यमान पृथ्वी के द्रव्यमान की तुलना में कितना है, तो एक बटे सौ, ये याद रखिएगा, चंद्रमा का है पृथ्वी का, ठीक है। चंद्रमा का द्रव्यमान है पृथ्वी के रेस्पेक्ट में एक बटे सौ गुना, चंद्रमा का त्रिज्या है पृथ्वी के संबंध में एक बटे चार, ये याद रखिएगा। तो आंसर ये हो गया। और आप ये इसी तीस क्वेश्चन के साथ आपका आज का सेट होता है कंप्लीट। तीस क्वेश्चन आपके सामने कंप्लीट रूप से चला गया। सेट नाउ लगातार बने रहिए ज्ञान घर से, लगातार वे में आपको दिया जा रहा है बिहार SSC का टाइमिंग है साढ़े ग्यारह में। आपको भले आ रहा हो, पर सबसे पहले प्रयास करिए खुद से बनाने का, नहीं बने तो फिर सॉल्यूशन है आपके पास, देख लीजिएगा। फिर भी अगर कोई डाउट लगे तो ज्ञान घर के जो व्हाट्सअप नंबर है उस पर संपर्क करिएगा, कमेंट करिएगा, मैं आपकी कमेंट को देखूंगा। व्हाट्सएप पे मैसेज करेंगे, जो भी जिस तरह की भी समस्या है आप ज़रूर मुझे नॉक करें, ज़रूर कमेंट करें, आपका कमेंट का मुझे इंतज़ार रहेगा। उज्जवल भविष्य, उज्जवल कामनाएं उन्हीं को सफल बनाती है जो हर चीज़ को बारीकी से देखता है। इग्नोर करने की अगर टेंडेंसी आ जाएगी आप में तो समय भी आपको इग्नोर करना सिखा देगा। मतलब कभी भी किसी को न इग्नोर करिए, न किसी चीज़ को इग्नोर करने का प्रयास करिए। हर चीज़ ज़िंदगी में कुछ न कुछ सिखाने के लिए आता है, कोई फालतू का नहीं है, चाहे वो बुरा वक्त हो या अच्छा वक्त, हर समय इंसान को कुछ न कुछ सिखाता है। मैं इसी बात के साथ आज का वीडियो कंप्लीट करता हूँ। तीस क्वेश्चन आपके सामने बिहार SSC का सेट नौ है, लगातार वे में आपके पास जा रहा है। टाइमिंग क्या? टाइमिंग है साढ़े ग्यारह बजे। मैंने टाइमिंग को फिक्स रखा है, साढ़े ग्यारह में आपके पास लगातार जा रहा है। आपके लिए पूरी मेहनत किया जा रहा है, आपका ही कामयाबी हमें इस एनर्जी को मेंटेन कर पाएगा। आप जब कामयाब होंगे तो मैं, हमें खुशी मिलेगी, ठीक है। जब आप कामयाब होंगे तब, नहीं तो हमारा भी एनर्जी वेस्ट होगा और आपका वीडियो देखना भी वेस्ट होगा। दोनों का ख्याल रखें। Thank you, thank you so much.